हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ लाया हूँ। private job करनी चाहिए या Government job करनी चाहिए? Government job के क्या फ़ायदे हैं और private job के क्या फ़ायदे हैं? private job में क्या क्या होता है एक्चुअली में मैं आज ये बताऊंगा आपको। ये पूरा वीडियो देख कर जाना है, क्योंकि private job मैं खुद कर रहा हूँ तो मुझे पता है private job कैसी होती है। Government job की तैयारी कर रहा हूँ तो हम मैं बताऊँगा आपको कि private job करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए और इसके एडवांटेज क्या होते हैं और disadvantage क्या होते हैं। अगर आप private job करने जा रहे हैं तो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या होता है, एडवांटेज देखते हैं सबसे पहले private job के। क्या होता है, sometimes private companies giving give a party in a pub. मतलब कि क्या होता है, कभी-कभी हमारी हमारी जो private कंपनी है जिसमें मैं वर्क करता हूँ या और भी बहुत सी होती हैं जो private हैं, सबकी बता रहा हूँ मैं, उनमें क्या होता है, कभी-कभी अब एक साल में आपको दो टाइम्स के लिए या पार्टी मिल जाएगी, मुझे एक टाइम की मिलती है, आपको दो टाइम की मिल सकती है, जैसी कंपनी के अकॉर्डिंग होती है, पार्टी भी देते हैं, सही होता है। एडवांटेज बता रहा हूँ मैं, ठीक है। और सेकंड क्या है, you can find easily a private private job आप ईजिली ढूंढ सकते हैं, ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अगर आपको ईजिली ढूंढनी है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा कि आपको कैसे ढूंढेंगे और आपको कैसे मिलेगी। आपके पास खुद ही कॉल आया करेंगी जॉब के लिए। तो इसे ढूंढने के लिए बहुत ही सिंपल है, आप नौकरी डॉट कॉम पर अपना अकाउंट बनाइए, जो भी अभी चल रहे हैं उन पर अकाउंट बनाइए। जैसे नौकरी डॉट कॉम सबसे फेमस है, आप उस पर अकाउंट बनाइए, बहुत ही फेमस है। उसमें आपके लिए जो भी उसमें फिल करेंगे अपनी एजुकेशन के हिसाब से, ठीक है, तो वैसे ही आपको जॉब मिलती है, ठीक है। तो हम थर्ड पे आते हैं, अपने एडवांटेज पे चलते हैं। Your communication will improve, improve होगी हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स होती है ना, बहुत इंप्रूव हो जाएगी जब हम private job करेंगे, क्योंकि उसमें क्या होता है, everything is in English, English में होता है, सब कुछ इंग्लिश में होता है, तो हम समझ सकते हैं कि हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स कितनी इंप्रूव हो सकती है, ठीक है। और वहाँ पर डिसिप्लिन बहुत होता है। देखिए, you have to live in the discipline. अगर आप जॉब करने जा रहे हैं, आपने कॉलेज अभी छोड़ा है, तो आपके लिए थोड़ी डिफ़िकल्टी होगी, क्योंकि कॉलेज में जो होता है वो जॉब में नहीं होता है। जॉब में हमें बिल्कुल शांत और सबकी सुननी पड़ती है, वो भी हम disadvantage में बताएंगे क्या क्या है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट पे। Sometimes some companies give you a gift, जैसे कि होली, दिवाली, जो भी फेस्टिवल्स होते हैं उन पर होली या दिवाली पर बेसिकली मिलता है, हर हर बार मिलेगा आपको, एक गिफ्ट दे देते हैं छोटा सा, जो उनके उनके रेंज में आता हो, जो वो दे सकते होंगे, ठीक है। तो sometimes company offer a chance to roam, मतलब कि कभी कभी क्या होता है, कंपनी हमें घूमने का चांस भी देती है हाफ हाफ रेट में। जैसे कि हमें मंसूरी ले जाएगी, केदारनाथ जी, कहीं कहीं भी घूमने के लिए ले जा रहे हैं तो हाफ कंपनी देगी, हाफ आप देंगे। तो ये एडवांटेज होते हैं private job के। आप जरा आपने एडवांटेज देखे तो आपने सोचा यार मुझे तो private job करनी चाहिए, पर ऐसा नहीं है भाई। private job इतनी सिंपल नहीं होती है। अब हम आपको डिसएडवांटेज गिनाएँगे तो आपके रोंगटे खड़े होने वाले हैं। देखिएगा डिसएडवांटेज क्या है। डिसएडवांटेज में आता है सबसे पहले ये टेम्परेरी होती है, कभी भी आपको लात मार के बाहर निकाला जा सकता है, समझ रहे हैं ना। तो ये टेम्परेरी होती है, कभी भी ये तुम्हारे सगे नहीं होंगे, चाहे तुम कितना अच्छा काम करो, कुछ भी कर रहे हो, ये टेम्परेरी जॉब होती है। कंपनी लॉस में जाएगी तो तुम्हें धक्के मार के बाहर निकाल देगी, ठीक है, याद रखना। स्ट्रेस, स्ट्रेस तो भाई मैं कर रहा हूँ जॉब, मुझे पता है कितना stress, pressure, depression, anxiety, these are common, ये सब चीज़ें कॉमन है, ठीक है। स्ट्रेस, प्रेशर ये सब कॉमन है, बहुत रहता है। You can't take long leave, आप लीव नहीं ले सकते, फ्रीडम तो है ही नहीं भाई। अगर लीव लेनी है तो पहले जाओ टीम लीडर के पास, सर मुझे लीव चाहिए, ठीक है, मेल करो, तुम मेल कर दोगे, फिर वो अप्रूव करेगा, फिर तुम्हें, फिर तुम्हें फिल करनी पड़ेगी, मैंने इस, मुझे इस, इस तारीख से इस तारीख तक मुझे लीव चाहिए, इस डेट से, तो ये सब चीज़ें होती हैं उसमें, ठीक है। तो हम लीव नहीं ले सकते लॉन्ग, ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है यार। फ्रीडम बिल्कुल नहीं होता है। I can understand because I am doing job. If you do a private job then you are a lion of the circus, समझ रहे हो ना, आप एक सर्कस के लॉयन होंगे, मतलब कि एक सर्कस के लॉयन जिसे एक बच्चा पूंछ उसकी पकड़ सकता है, एक लॉयन मतलब कि एक शेर की बच्चा तक पूंछ पकड़ लेता है तो शेर कुछ नहीं कर सकता। मतलब समझ रहे हैं कि lion of a circus, circus में जो शेर होता है वो पिंजड़े में बंद होता है, ऐसी आपकी लाइफ हो जाएगी, आप भी एक पिंजड़े में बंद हो जाओगे। कोई भी कुछ भी बोल के चला जाएगा, सिर्फ सुनो, वहाँ पर सिर्फ सुनना होता है। जैसे just listen, you can't say anything, आप सिर्फ सुनो, बोल नहीं सकते हो, बोलोगे तो गो टू हेल, ओके, समझ रहे हो ना। तो बोल नहीं सकते, सिर्फ सुनो, जितना बोला जाए, जितना बोला जाए उतना सुनो, ठीक है। कुत्ते बन जाओ, सिर्फ सुनो, भौंकने की आदत नहीं होगी तुम्हें, तुम भौंक नहीं सकते हो, तुम बोल नहीं सकते हो, सिर्फ सुन सकते हो, तुम अपना एक्स्ट्रा दिमाग भी नहीं लगा सकते, जो बोला जाए वो करो। ये होती है private job, समझ रहे हो ना। You don't have a time, आपके पास टाइम नहीं होगा। मिस्टेक अगर कर दी तो लंबी कहानी भाई, मैं मुझसे मिस्टेक हो जाती है तो काम करेगा इंसान तो मिस्टेक्स तो होना पॉसिबिलिटी है। कभी कभी कम एक या एक वन वीक में एक मिस्टेक निकल आई ना प्रोजेक्ट में, तो भाई बहुत सुनाते हैं, बहुत सुनाएंगे भाई, क्यों मिस्टेक्स कर रहे हो, ये वो ये वो, बहुत बहुत झंझट रहती है। ईमेल्स के रिप्लाई नहीं दोगे तो तुम्हें प्रॉब्लम होगी, तो वो तुम्हारे पास मेल करेगा क्यों नहीं दिया रिप्लाई बताओ, तुम्हारी मीटिंग लेगा, ये वो। इनकम का हम देख लेते हैं, फिक्स इनकम होती है, एक साल जब आप मेहनत करोगे उसके हिसाब से वो आपकी सैलरी इंक्रीज करेंगे। नो फ्रीडम, फिर फ्रीडम बिल्कुल नहीं है। हेल, हेल क्या है, मतलब कि शादी के बाद क्या होता है। देखो अभी क्या, अभी तुम्हारे पास चॉइस है, तुम जॉब छोड़ के कुछ कर सकते हो, लेकिन जब आप शादीशुदा हो जाओगे, बीवी बच्चे हो जाएंगे आपके, तो आप जॉब क्यों छोड़ोगे भाई? तो तुम छोड़ नहीं सकते, तो private job वाले बहुत काम लेंगे तुमसे। उन्हें पता होगा कि अब ये बंदा छोड़ के नहीं जा सकता क्योंकि ये शादीशुदा है।
I think now you can understand. अब हम चलते हैं अपने Government job की तरफ। Government job, आहा, इट्स अमेजिंग, ये तो सभी का ड्रीम होता है, Government job कर लूँ कैसे भी। तो हम देखते हैं, तो if you are government employ then you will get married to a beautiful girl. एक अच्छी सुंदर लड़की मिलेगी। सबसे अच्छा फ़ायदा तो ये है हमारे दोस्तों के लिए, अगर कोई लड़की है तो लड़की के लिए एक अच्छा लड़का मिलेगा, क्योंकि Government job तो Government job होती है, परमानेंट जॉब होती है, कोई रिस्क नहीं, कुछ भी नहीं। You can take long leave ले सकते हो, गुड सैलरी होती है, सैलरी अगर कम भी है तो भी बहुत अच्छा होता है, क्योंकि प्रेशर नहीं होता, no pressure, no stress, no depression, everything is good, everything is good, you have a time. तुम्हारे पास टाइम होता है, तुम कहीं भी घूमने जा सकते हो, तुम कुछ भी कर सकते हो यार। Government job is a government job, इसीलिए नहीं सभी पूरी दुनिया पागल हुई पड़ी है Government job के लिए, समझ रहे हो ना आप। डिसएडवांटेज, नो डिसएडवांटेज, बट इसमें भी एक प्रॉब्लम है, you will still be the lion of the circus. तुम जॉब करोगे तो सर्कस के शेर ही रहोगे। अगर तुम्हें बिजनेस करना है तब तुम जंगल के शेर बनोगे। तो जंगल के शेर और सर्कस के शेर की मैं कहानी भी बता देता हूँ क्या होता है सर्कस के शेर और जंगल के शेर में अंतर। तो सर्कस का शेर क्या होता है, अगर सर्कस का शेर है तो वो क्या करेगा, एक पिंजड़े में बंद होगा, जो उसे नचाता है वो उसे नचाएगा वैसे ही, ठीक है, समझ रहे हो ना। अगर सर्कस में सभी लोग देखने जाते हैं, बच्चा है, बच्चे ने पूंछ उसकी बाहर लटक रही है ना, तो वो भी पकड़ के खींच देगा। लेकिन जंगल में जो खुला शेर होगा उसे कोई कुछ कर सकता है? नहीं कर सकता है। तो मैं तो आपको एडवाइस दूंगा कि आप या तो Government job करो या फिर बिजनेस करो। अब आपके हाथ में है, आप private job आपको अच्छी लगती है, सुनने की आदत है, आप सुन सकते हो लोगों की, समझ सकते हो, समझ रहे हो ना, लोगों की सुन सकते हो, तो private job कर सकते हो, कोई बुरी नहीं है। टेम्परेरी जॉब ज़रूरी है, अगर आपके पास मनी की प्रॉब्लम है तो आप private job कर सकते हो, उससे अपने सेविंग करो और कुछ करने की अलग सोचो। And thanks for watching this video, I hope this video helpful for you, and आप आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा और आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। कोई भी एडवाइस देनी हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा and subscribe my channel. And thanks for watching this video.